हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी भी बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, pregnancy के आठवें महीने में कौन सी सावधानियां रखनी चाहिए, किन कामों से बचना चाहिए, क्योंकि आठवां महीना काफ़ी ज़्यादा नाजुक होता है। इस समय बच्चे का पूरा संपूर्ण विकास हो चुका होता है। आठवें महीने में प्री मैच्योर डिलीवरी की संभावना सबसे ज़्यादा होती है और कुछ ऐसी गलतियां जो महिलाएं कर बैठती हैं जिससे कि pregnancy के आठवें महीने में काफ़ी ज़्यादा आपको नुकसान का सामना करना पड़ सकता है। इसलिए आप अगर आठवें महीने में अब जाने वाली हैं या आठवें महीने में हैं तो आप कुछ बातों का विशेष रूप से ध्यान रखिएगा। pregnancy के आठवें महीने में फ्रेंड्स कॉम्प्लिकेशंस काफ़ी बढ़ जाते हैं। चलने में, उठने बैठने में, सोने में परेशानी होने लगती है। अब आपके बच्चे का संपूर्ण विकास हो चुका होता है और उसके बाद आठवें महीने के आखिरी में और जैसे ही आप नौवें महीने में एंटर करेंगे वैसे ही बच्चा अपना सर नीचे करने लगता है नॉर्मल डिलीवरी के लिए। तो फ्रेंड्स, ऐसी कंडीशन में आपको कभी भी आठवें महीने में ही पीठ के बल नहीं सोना चाहिए। पीठ के बल सोने से काफ़ी सारी जटिलताएं बढ़ सकती है, बच्चे को सांस लेने में दिक्कत हो, हो सकती है और बच्चे तक जितना भरण पोषण न्यूट्रिशन जाता है, ऑक्सीजन की सप्लाई या फिर ब्लड का सर्कुलेशन वो बाधित होता है। इसलिए कभी भी पीठ के बल नहीं सोना चाहिए। पीठ के बल सोने से आपको काफ़ी ज़्यादा कमर दर्द की शिकायत भी बढ़ सकती है। इसीलिए आप जितना हो सके करवट लेकर के सोने की कोशिश करिए। इसके अलावा आठवें महीने में बहुत लंबी यात्राओं को करने से बचिए, क्योंकि आठवें महीने में काफ़ी ज़्यादा चांसेस होते हैं डिलीवरी होने के। इसलिए कभी भी लॉन्ग जर्नी आपको कभी भी नहीं करनी चाहिए, क्योंकि उसमें एग्जॉस्टमेंट होता है। कई बार जो है महिलाओं के बी पी फ्लैक्चुएशन की बहुत अधिक संभावना होती है, डिलीवरी होने का खतरा होता है। इसलिए लंबी यात्राओं से इस समय बच के रहना चाहिए।
अब दोस्तों
दोस्तों, आठवें महीने के अंत तक बच्चा कभी भी अपना सर नीचे की ओर कर सकता है, इसलिए आपको अच्छे से वॉकिंग करना चाहिए। बीस मिनट करीब आपको जरूर टहलना है प्रतिदिन। इसके अलावा कोई भी भारी भरकम काम आपको नहीं करना है, बहुत देर तक खड़े होके भी काम आपको नहीं करना है। इसके अलावा फ्रेंड्स, अच्छी नींद लेना बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है। दिन में दो घंटे सोना और रात में करीब आठ घंटे की नींद लेना गर्भवती महिलाओं के लिए बहुत ज़रूरी है। इससे उनका मेंटल रिलैक्समेंट होता है, किसी प्रकार की उनको टेंशन नहीं होती है और जो कि नॉर्मल डिलीवरी के वक्त उनको काफ़ी मदद करती है। जिन महिलाओं को काफ़ी चिंता होता है, काफ़ी गुस्सा आता है, उनका बी पी बढ़ सकता है और ऐसी समस्या को जैसे ही आप पैदा करोगे वैसे ही आपके डिलीवरी के लिए लेबर पेन भी स्टार्ट हो सकता है। इसके अलावा फ्रेंड्स, कभी भी इस समय तला भुना कुछ भी मत खाइए, क्योंकि इस समय पेट खराब होने की शिकायत ज़्यादा हो सकती है। इसलिए सुपाच्य भोजन करना आपके लिए बेहद ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। आपकी इम्यूनिक फ्लूइड में आपका जो पानी का थैली है उसमें पानी अच्छे से मेंटेन रहे, इसके लिए आपको करीब दिन भर में तीन लीटर पानी पीने की ज़रूरत होती है, तो पानी पीना बहुत अच्छे से शुरू कर दीजिए।
दोस्तों आठ।
आठवें महीने में आपको चाय और कॉफ़ी से दूरी बना लेनी चाहिए। चाय और कॉफ़ी में कैफीन होता है जो कब कई बार प्रसव पीड़ा आने में देरी कर देता है, इसलिए चाय और कॉफ़ी का विशेष रूप से सेवन इस वक्त में बंद कर दीजिए। किसी भी तरह का चिंता और तनाव आपके दिमाग में नहीं होना चाहिए। अंदर से काफ़ी ज़्यादा आप मोटिवेटेड रहें और अपने आप को फिट रखें ताकि डिलीवरी के वक्त कोई कॉम्प्लिकेशन क्रिएट ना हो। जितना हो सके अपने बीपी को नॉर्मल रखें, कभी भी टेंशन ना लें, ज़्यादा चीखे चिल्लाएं नहीं, गुस्सा ना करें। इसके अलावा फ्रेंड्स, आप अच्छे से वो सारे ही खाने खाएं जिसमें पोषक तत्वों की मात्रा भरपूर होती है, जैसे कि साग सब्जी का सेवन करना, घर का दाल चावल रोटी सब्जी खाना। इसके अलावा फ्रेंड्स, आप बहुत अच्छे अच्छे सीजनल फ्रूट्स आते हैं वो आप ज़रूर लीजिए। दिन भर में एक बार फ्रूट्स ज़रूर खाना है आपको। और इसके अलावा फ्रेंड्स, आप जितना हो सके अच्छी बुक्स पढ़िए, अच्छी अच्छी बातें पेरेंटिंग को जो समझाती हूँ वैसे चीज़ों को समझते हुए वैसे वीडियोस को देखिए, वैसे किताबों को पढ़िए, जिससे कि आगे चल के आपको बहुत फ़ायदा होगा। अगर pregnancy के दौरान आपको कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं आती है तो डिलीवरी के समय भी कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं आती है। जनरली एक दो परसेंटेज ही चांसेस होते हैं सिजेरियन डिलीवरी होने के, वो भी बेबी पे डिपेंड करता है, अगर बेबी को कोई प्रॉब्लम है तो। इस वजह से टेंशन ना लें। जो चीज़ें मैंने आपको समझाई हैं, I really hope कि आप अच्छे से समझ चुकी हैं। और फ्रेंड्स, यदि आप कुछ मुझसे पूछना चाहती हैं तो आप मुझे मेल कर सकती हैं, आप मुझे अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे भी फॉलो कर सकती हैं। और साथ ही साथ फ्रेंड्स, अब तक आपने चैनल Subscribe नहीं किया है तो ज़रूर कर लीजिएगा, pregnancy से जुड़ी हुई और भी महत्वपूर्ण जानकारियों को देखने के लिए। अपना पूरा ध्यान रखिए फ्रेंड्स, फिर से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक नई टॉपिक के साथ। Take care guys, thanks for watching.